Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे कि जब से Bharat के Raksha Mantri Rajnathsingh ने Pakistan में घुस के मारने की धमकी दी है, तब से ही Pakistan में हंगामा मचा हुआ है और Pakistan Bharat पर इल्जाम लगा रहा है कि Bharat Pakistan में चुन चुन के आतंकवादियों को मार रहा है। तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे Pakistan के मशहूर पत्रकार Fakhar Yousafzai और Arzoo kazmi जी का बड़ा ही जबरदस्त रिएक्शन। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
Movement चल, चला करती थी, अभी भी चलती है, लेकिन ये कि उसमें जो वो पुन्नू चुन्नू क्या नाम है उसका, वो रोहित शर्मा का दोस्त, तो रोहित ने मुझे मार देना। तो वो रोहित शर्मा जो हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, उनके शो में खैर हम उनको तंग करते रहते हैं, मगर ये कि उसके ऊपर भी अमेरिका ने कनाडा का साथ दिया था, Bharat का साथ नहीं दिया था। हालांकि वो जो कैरेक्टर एक है पुन्नू, आपने देखा कि वो बिल्कुल पब्लिक में खड़े होकर कभी कहता है पार्लियामेंट की बिल्डिंग उड़ा दूंगा, कभी कहता है मैच नहीं, क्रिकेट मैच नहीं होने दूंगा, कभी कुछ। तो वो लेकिन उसके ऊपर अमेरिका कुछ नहीं कहता कि जी ये गलत है, आप किसी कंट्री को ऐसे नहीं कह सकते। लेकिन हाँ, जब बात आई तो जी उसको जान से मारने की कोशिश की जा रही है, तो खालिस्तान मूवमेंट को ये किया जा रहा है, उसमें जरूर अमेरिका ने बोला। मेरे ख्याल है Bharat को उस वक्त ही थोड़ा होशियार हो जाना चाहिए था और समझना चाहिए था। कई हमारे पास गेस्ट भी ऐसे आए जिनसे मैंने ये बात की तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। बड़े बड़े समझदार लोग आए, उन्होंने कहा नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है और अमेरिका हमारा दोस्त है, अमेरिका हमारे खिलाफ नहीं कर रहा। और यही चीज जो है वो आपको लाइफ में जो है ना वो नुकसान पहुंचाती है, चाहे वो कंट्री हो या इंडिविजुअल्स हो। अगर आप ब्लाइंड ट्रस्ट करते हैं किसी के ऊपर और आप ये समझते हैं कि मेरी तरक्की से या मेरी मेहनत से जो मैं पोजीशन में ले रहा हूँ या ले रही हूँ या कंट्री को ले रही है, तो उससे आपके जो दोस्त हैं बड़े खुश हो रहे होंगे, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी होती है। और आ, मैंने तो खैर बहुत भुगता हुआ है इस चीज को, तो इसलिए मैं तो बड़ी आसानी से कह सकती हूँ कि ये चीज ऐसी नहीं होती है। मगर हाँ, ये जरूर है कि जिस तरह की हमने पीएम Modi की गवर्नमेंट को देखा है, उनके कामों को देखा है, तो लगता है ऐसा ही है कि वो इसमें से भी आसानी से निकल जाएंगे। वैसे तो अभी उनको फायदा ही होगा, इसलिए कि उनकी पब्लिक तो यही सोचेगी कि जी मोदी जी हमारे लिए देखो Pakistan में घुस घुस के मार रहे हैं। लेकिन ये है कि अब उनके मिनिस्टर साहब ने भी कह दिया, मगर एक स्टेटमेंट और भी आई है, I don't know आपकी नजर से गुजरी है यानी कि बीजेपी की गवर्नमेंट ने ये भी कहा है अपने राजनाथ सिंह साहब को कि थोड़ा एहतियात करें, थोड़ा एहतियात से बात करें, इसलिए कि ये चीज आगे कुछ ज्यादा बिगड़ भी सकती है। आपको याद होगा ख्वाजा आसिफ साहब ने तो ये भी कहा था कि हम Bharat के साथ अच्छे टर्म्स की उम्मीद रख रहे हैं नई गवर्नमेंट आने पे। तो एक तरफ ये भी चल रहा है, लेकिन दूसरी तरफ इस किस्म की स्टेटमेंट्स भी हैं जो मेरा ख्याल है टाइम टू टाइम होते रहना चाहिए, खासतौर पे हमारे जैसे लोगों के लिए। हम लोग डेली वीडियो बना लेते हैं, तो <laughs> मेरा ख्याल है बहुत अच्छा अगर ऐसा हो रहा है, मैं अप्रिशिएट करूंगी। और मैं तो कब से रोहित को भी कह रही थी कि भाई मोदी जी से को कुछ बोल ही दे, पीओके ले लेंगे, घुस के मारेंगे, ये करके वाकई में मेरी बात लगता है मोदी जी तक कान तक पहुंच गई और उन्होंने राजनाथ सिंह साहब से कहा ये बोलता हूँ घुस के मारेंगे। और literally I said it to Rohit Sharma कि भाई रोहित उनको बोलो कुछ तो कहे यार, कोई न्यूज ही नहीं आ रही। तो उसने कहा नहीं अभी इलेक्शन तक कुछ नहीं होने वाला। मैंने कहा नहीं कुछ ना हो लेकिन कोई धमकी लगा दे, हम लोग वीडियो बना लेंगे। तो वही हुआ। तो उसके लिए thank you so much Rajnath Singh साहब के आपने हमें धमकी लगा दी और अब हम दो तीन दिन तो हमारे अच्छे निकल ही जाएंगे।
बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है और ये वाली बातें कि घुस के मारेंगे और ये नहीं करेंगे, वो ये करेंगे, वो करेंगे, ये वैसे मैंने देखा है कि कभी-कभार खामोशी होती है, अभी मुकम्मल खामोशी थी। कुछ अरसे पहले तक ना प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ना पाकिस्तान, कोई ख़ास बड़ी बात नहीं होती, छोटी-मोटी बात इधर लग गई जी कश्मीर हमारा ये है तो वो है, तो बस उसके हवाले से कोई एक स्टेटमेंट छोटा-मोटा आ गया, अदरवाइज़ कोई बड़ी बात नहीं हो रही थी। लेकिन आरज़ू ये वाली चीज़ जो अभी हुई है, एक तो आपने इकोनॉमी की बात की, लेकिन इससे क्या ये चीज़ हो सकती है जिस तरह राजनाथ सिंह साहब को कहा गया कि भाई आप थोड़ा-सा एहतियात से काम लें, मतलब एहतियात करें इस तरह की बातों में, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी प्राइम मिनिस्टर Modi साहब जो हैं वो उन चीज़ों को अ, मतलब नहीं वो छोड़ते, यानी स्पेयर नहीं करते। आप इसका मतलब मैं तो यही कहूंगा क्योंकि राजनाथ सिंह साहब आम कोई इंडियन तो नहीं है। अगर यहाँ से ख्वाजा आसिफ बात करते हैं तो वो कोई आम पाकिस्तानी तो नहीं है, वो डिफेंस के मिनिस्टर हैं, एक रिस्पॉन्सिबल पोस्ट पे बैठे हुए, same like that Rajnath Singh साहब बैठे हुए हैं। तो क्या इससे आगे कोई मतलब मजीद बात बिगड़ सकती है या ठीक है जैसे इलेक्शन हो जाएगा फिर ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि ताल्लुकात बहुत बेहतर हो जाएंगे, लेकिन बयानबाजी खत्म हो जाएगी और ठीक है वो राजनाथ सिंह साहब अपना डिफेंस मिनिस्ट्री करेंगे, ख्वाजा आसिफ अपना करेंगे और आ, मतलब बिजनेस एज यूजुअल चलता रहेगा।
देखिए डेफिनेटली इलेक्शंस के दिन करीब हैं और पीएम Modi और सब लोग जो है इलेक्शन कैंपेन में यकीनन बिजी होंगे। और उनको मैं ये बताती चलूं, अगर वो कहीं सुन रहे हैं, वैसे तो मेरे ख्याल है वो मेरा वीडियो जरूर देखते हैं, आपकी भी शायद देखते ही होंगे, <laughs> लेकिन ये कि फिर भी मैं बता दूं कि इतनी कंपेंशन पीएम Modi इंडिया में नहीं कर रहे जितने हमारे यूट्यूबर्स जो हैं वो सड़क पे कर रहे हैं उनके लिए, पकड़ पकड़ के लोगों को मोदी जी के जो नारे लगवा रहे हैं ना हमारे लाहौर के जितने यूट्यूबर्स हैं, तो मैं कहती हूँ कि वो बेचारे अगर इंडिया वाले उनको देखते हैं, जो कि यकीनन देखते हैं, उनके व्यूज हमसे कहीं ज्यादा ज्यादा आते हैं, तो आ, कहीं बढ़कर आते हैं। तो मेरा ख्याल है कि मोदी जी को इस बार वोट जो है ना, वो जो कह रहे थे ना अब के बार 400 पार, तो वो अब के बाद 400 पार हो ही जाएंगे और उसमें ज्यादा क्रेडिट जाएगा हमारे लाहौर के यूट्यूबर्स को, जो सड़क पे आते जाते खाते पीते चलते फिरते किसी को भी पकड़ लेते हैं और फिर मोदी जी की बातें शुरू कर देते हैं और ऐसी बातें करवाते हैं जिससे मोदी जी की वाह वाह हो जाए। तो एक बात तो ये, और दूसरा ये कि जाहिर है कि दोनों मिनिस्टर्स जो हैं वो बहुत रिस्पॉन्सिबल है, बल्कि राजनाथ सिंह साहब हो गए, अमित शाह साहब हो गए या डॉक्टर जयशंकर, मोदी जी, ये चारों तो मुझे मतलब बहुत पसंद है, इनके स्टेटमेंट्स भी जो है वो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, मतलब ये वाली नहीं <laughs> कभी सारा पाकिस्तान मेरे पीछे पड़ गए, नहीं मैं बाकी की स्टेटमेंट्स कह रही हूँ जो वो अपनी कंट्री के बारे में बात करते हैं, जिस तरह से आगे लेकर जाते हैं। लेकिन ये ये चीज़ इस वक्त, बल्कि वही जो मैं कह रही थी कि मैंने कहा भी कि भाई अभी तो मोदी जी ना कोई इनॉग्रेशन कर रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं, जाहिर है कि उनका पीएम की सीट जो है वो इस वक्त खत्म हो चुकी है और अगले इलेक्शन के बाद ही वो दोबारा इस पोजीशन में आएंगे कि जो नए नए प्रोजेक्ट्स वो करते रहते हैं वो दोबारा करेंगे। तो उसमें एक आप जानते हैं कि इलेक्शन में थोड़ा गर्मा गर्मी लानी होती है और उसके लिए जो है वो इस किस्म की बातें की जाती हैं। लेकिन जाहिर है कि लोग कहेंगे भाई शुरू किसने किया था, जाहिर है शुरू तो गार्डियन से हुआ था और वहां से उन्होंने सबसे पहले इल्जाम लगाया, साथ ही उन्होंने कनाडा का भी नाम लिया और कई चीजों के ऊपर जो है वो पीएम मोदी की गवर्नमेंट को घसीटने की कोशिश की गई। तो जाहिर है कि उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आया है। एक बहुत रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिशियन है राजनाथ सिंह साहब, तो मेरा ख्याल है कि अपनी पॉलिटिकल पार्टी से मशवरा करके उन्होंने इंटरव्यू दिया होगा, ऐसे तो नहीं है ना कि बस आ गए और बोल दिया। और यही बात ख्वाजा आसिफ साहब की है। मुझे बहुत कम पॉलिटिशियंस पाकिस्तान में ऐसे हैं जो मुझे बहुत पसंद है और उसमें ख्वाजा आसिफ साहब का नंबर सबसे आगे, और उसमें जाहिर है कि उनका एक बोल्ड होना, जिस तरह से उन्होंने कुछ साल पहले एक पार्लियामेंट में खड़े होके और जो लताड़ा था फौज को, तो वो क्लिप बड़ा लोग चलाया करते हैं अभी भी ट्विटर पे, और वो सच बात कह रहे थे। हमारे यहाँ बहुत से लोगों का ख्याल ये होता है कि अगर हम क्रिटिसाइज करते हैं, चाहे हमारे पॉलिटिशियंस हो जाएं, चाहे हमारे जर्नलिस्ट हो जाएं, मैं आप हो जाएं, कोई भी हो जाए, तो उनको वो समझते हैं कि जी ये तो पाकिस्तान के खिलाफ बात कर रहे हैं, ये तो जी कई लोग कहते हैं जी ये तो अपनी कंट्री के ना हुए। नहीं, हम अपनी कंट्री के ही हैं, हम कहीं के नहीं हैं। और हम जो क्रिटिसाइज करते हैं उसकी वजह भी यही है कि हम चाहते हैं हमारे पासपोर्ट की भी इज्जत हो, हम भी कहीं जाएं तो वो हमारे ग्रीन पासपोर्ट दे के वो हमें ये ना कहें कि जी साइड पे आ जाइए, आप लाइन में खड़े क्या कर रहे हैं, आइए आइए तशरीफ लाइए। वो वो हमारे साथ ना हो, हमारी इकोनॉमी भी बेहतर हो, हमारी कंट्री के जो पॉलिटिशियंस हैं वो भी रिस्पेक्टफुली हर जगह विजिट करें, वो इसलिए उनको देख के कोई ये ना समझे कि पैसे मांगने आए। तो इसलिए हम क्रिटिसाइज करते हैं और मेरा ख्याल है घर के लोग क्रिटिसाइज करें वो बेहतर होता है, बजाय इसके कि आप कहीं बाहर से मुंह की खाकर आए और उसके बाद आपको ख्याल आए कि जी मैंने क्या कर दिया। तो हमारे यहाँ तो जी बड़ी हिम्मत चाहिए होती है, जो लोग क्रिटिसाइज करते हैं एस्टेब्लिशमेंट को, जो लोग क्रिटिसाइज करते हैं पॉलिटिशियंस को, और पाकिस्तान में जो निज़ाम चल रहा है उसको जो लोग क्रिटिसाइज करते हैं, मैं तो कहती हूँ कि बहुत हिम्मत की बात है और करना चाहिए। अगर घर के ही लोग बात करेंगे तभी कुछ होगा। तो यही यही चीज़ है कि ख्वाजा आसिफ साहब भी बहुत ज़बरदस्त पॉलिटिशियन है और अच्छी बात यह है कि उन्होंने बड़ा तहम्मुल के साथ जवाब दिया। फॉरेन ऑफिस भी कल खामोश रहा और हम पूरा दिन वेट करते रहे, लेकिन उनकी तरफ से जवाब भी आ जाए और मेरा ख्याल है कि बहुत जल्दी ये ये बात जो है ये कुछ सेटल डाउन भी हो जाएगी, जैसे कि पीएम मोदी का एक स्टाइल रहा है कि वो इस किस्म की चीज़ों को बहुत अच्छा हैंडल करते रहे। ये पहली बार नहीं हुआ है कि उनके ऊपर एलिगेशंस लगी, उनके ऊपर तरह तरह के एलिगेशंस लगती रही हैं और उसके बाद वो आगे बढ़ते रहे। जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि जी अगर उन्होंने जो बातें, जो काम किए हैं या जो वादे किए थे इलेक्शन में आने से पहले, अगर उसमें से अगर उन्होंने फिफ्टी परसेंट भी कंप्लीट कर लिए तो इसका मतलब है वो एक कामयाब सियासतदान और एक कामयाब प्राइम मिनिस्टर रहे हैं।
अब वही हमारे यहाँ इमरान खान भी लंबी लंबी जो है वो बातें किया करते थे, मैं जी इतने घर बना दूंगा, इतनी नौकरियां दे दूंगा, यही बात शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं। लेकिन हमारे पॉलिटिशियंस भी अगर फिफ्टी परसेंट या थर्टी परसेंट भी कर जाते हैं तो कुछ पब्लिक जो है वो जाहिर है कि उनको फिर वोट करेगी। तो मेरे ख्याल है ये चीजें चलती रहती हैं और इसके सब क्योंकि हम जबान समझते हैं ना, अब ये अगर चाइना को बोलेंगे घुस के मारेंगे, चाइना की समझ में ही कुछ नहीं आना, वो सोचेंगे शायद नूडल्स बनाने को कह रहे हैं, तो वो जाके नूडल्स बना के खा लेंगे, फिर वो कुछ और <laughs> मोदी जी कहेंगे और मारेंगे तो उनको लगेगा अच्छा और चाहिए। तो वो लैंग्वेज प्रॉब्लम है। तो इसलिए धमकियां देने के लिए या बात करने के लिए या लड़ने के लिए अपने जैसे ही लोग चाहिए होते हैं। तो मेरे ख्याल है हिंदुस्तान पाकिस्तान की एक बड़ी खूबसूरती भी है कि हम एक दूसरे की बात को अंडरस्टैंड भी करते हैं, एक दूसरे के मिजाज को भी समझते हैं, लड़ते भी हैं लेकिन साथ साथ एक दूसरे का ख्याल भी करते हैं। आपने देखा कि जब कोविड का जमाना था तो किस तरह से Bharat ने जो है वो यहाँ पे वैक्सीन भेज दी थी। और ऐसे ही अगर कभी ये हाल होता है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी बहुत ही खराब चल रही है, लोग बहुत परेशान हैं, तो पाकिस्तानियों से ज्यादा हमारे भारतीय दोस्त परेशान होते हैं और उनको फिक्र हो जाती है कि जी पाकिस्तान में लोग जो हैं वो बिल्कुल ही जैसे कहते हैं कि भूखे ना रह रहे हो। तो ये एक मोहब्बत भी आपस में, लेकिन इस तरह की स्टेटमेंट्स भी चलती रहती है। मेरे ख्याल है इस पे ज्यादा परेशानी की जरूरत।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी का मजेदार रिएक्शन और उनका पॉइंट ऑफ व्यू आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। तो जैसे कि आपने देखा, जब से हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान को धमकी दी है और पाकिस्तान से पीओके लेने की बात की है तो पाकिस्तान में एकदम से हंगामा मचा हुआ है और पाकिस्तान के न्यूज चैनल्स पे ये टॉप न्यूज बन के आ रही है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और जो राजनाथ सिंह जी की स्टेटमेंट है उसके बारे में जो भी आपके विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.